Hello everyone, this is Ranjan Kumar Kalindi. तो मॉक टेस्ट की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम लोग और भी क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो आपकी बेल की एग्ज़ाम जो होने वाली है प्रोजेक्ट इंजीनियर और ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए, उसके लिए यूज़फुल हो सकती है। शुरू करते हैं।
फॉर पीडीएफ एंड अपडेट्स आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। और, और या तो आप हार्डवर्क लिमिटेड ये Telegram channel पे सर्च करना, ये आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसे ज्वाइन कर लेना। इस पे आपको PDF, notes and previous year के क्वेश्चन सारे कुछ अवेलेबल करा दिए जाते हैं।
तो देखो शुरू करते हैं। A biasing circuit has a has a stability factor of 40. If due to temperature change ICO changes by 1 microampere, then IC will change by. Okay, तो देखो यहाँ पे स्टेबिलिटी फैक्टर की बात की गई है। गिवन क्या है हमें, गिवन है इसमें हमें स्टेबिलिटी फैक्टर, स्टेबिलिटी फैक्टर यानी कि S equal to कितना दे रखा हुआ है, 40, ठीक है। और क्या बोला गया, due to temperature change, temperature change यानी कि ICO जो है हमारा leakage current, leakage leakage current की बात करें तो टेम्परेचर चेंज हो रहा है इसमें, तो इसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं डेल ऑफ ICO के जैसा, ठीक है। तो डेल ऑफ ICO कितना दे रखा हुआ है, 1 माइक्रो एम्पियर। और क्या दे रखा हुआ है, और दे रखा हुआ है, और कुछ नहीं दे रखा हुआ है। हमें बोला है आईसी फाइंड करने। आईसी कहने का मतलब क्या हो गया, कलेक्टर करंट। क्या हो गया, कलेक्टर करंट, ठीक है। तो इसमें भी क्या है, आईसी will be change की बात की गई है, तो डेल आईसी हम लोग ले लेते हैं, ये हमें क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। अब स्टेबिलिटी फैक्टर देखें हम, सिंपल सा एक फार्मूला होता है स्टेबिलिटी फैक्टर का, S equal to del of IC divided by del of ICO, ठीक है। Change in control current with respect to leakage current, ये हो गया हमारा स्टेबिलिटी फैक्टर। तो यहाँ पे S जो है हमें गिवन है स्टेबिलिटी फैक्टर 40 और डेल आईसी हमें क्या करना है, ये हमें फाइंड करना है। डेल आईसीओ दे रखा हुआ है 1 माइक्रो एम्पियर, तो यहाँ से डेल आईसी जो है वो आ जाएगा, कितना आ जा रहा है, ये आ जाएगा 40 माइक्रो एम्पियर। तो यहाँ से डेल आईसी कितना निकल कर आ गया, 40 micro ampere. Option B is the right answer, ठीक है। आगे देखते हैं, the number of Boolean expression of four variable is. Four variable के लिए क्या पूछा है, बुलियन एक्सप्रेशन। तो नंबर ऑफ बुलियन एक्सप्रेशन जब आपको फाइंड करना हो, नंबर ऑफ बुलियन एक्सप्रेशन की बात करें तो number of Boolean expression find करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टू टू the power two का पावर एन, ये होता है फॉर्मूला। यहाँ पे जो एन है ये कहलाता है number of variables और नंबर्स और नंबर ऑफ इनपुट। ओके, तो यहाँ पर n क्या है हमारा, n दे रखा हुआ है, फोर वेरिएबल की बात की गई है, तो टू का पावर टू का पावर फोर हो जाएगा। इसे आप कैलकुलेट करो तो इसे हम लिख सकते हैं two to the power sixteen और two to the power sixteen equal to हो जाएगा सिक्स फाइव फाइव थ्री सिक्स। तो यहाँ से हमारा आंसर निकल कर आ जाएगा ऑप्शन डी। तो फोर वेरिएबल के लिए कितने बुलियन एक्सप्रेशन के लिए नंबर की आवश्यकता होगी, सिक्स फाइव फाइव थ्री सिक्स की। ठीक है, आगे देखते हैं क्या बोला, the function f of t sine two t plus sine four t has the time period of, time period find करने को बोला है। तो टाइम पीरियड फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले सबसे पहले फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी फाइंड करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, यहाँ पे क्या दे रखा हुआ है, f of t equal to sine two t plus sine four t. ठीक है, ये है। अब फ्रीक्वेंसी की बात करें तो यहाँ से देखो W one equal to two लिख सकते हो और यहाँ पर क्या हो जाएगा W two equal to four, ये हो गया। अब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी सबसे पहले हम लोग फाइंड करते हैं। ठीक है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के लिए क्या करेंगे, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कैसे फाइंड करते हैं, ये हो जाएगा ओमेगा नॉट इक्वल टू, कैसे फाइंड करते हैं, एचसीएफ ऑफ न्यूमरेटर, यहाँ पे क्या है W1 और W2 की बात की गई है, और एलसीएम ले लेंगे डिनोमिनेटर का। ठीक है, और यहाँ पर कुछ नहीं है, क्या है W1 और W2 है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो एचसीएफ अगर हम लोग W1 और W2 का एचसीएफ निकाले तो क्या हो जाएगा, टू और फोर का एचसीएफ हमारा टू निकल कर आएगा, और एलसीएम की बात करें टू और फोर की तो एलसीएम कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो यहाँ से हमारा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितना निकल कर आ गया, टू रेडियन पर सेकेंड निकल कर आ गया हमारा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। अब हमें फाइंड करना क्या है, हमें फाइंड करना है टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा, T equal to two pi omega naught. Okay, और टू पाई यहाँ से हो गया, ओमेगा नॉट हमारा कितना निकल कर आया है टू, तो टू टू कैंसिल, यानी कि यहाँ पर क्या आ गया, पाई आ गया। पाई सेकेंड हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा टाइम पीरियड। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ से बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। आगे देखते हैं, the Hannes Shockley experiment enables one to determine the, तो देखो सेमीकंडक्टर में सेमीकंडक्टर में मोबिलिटी फाइंड करने के लिए दो तरह के एक्सपेरिमेंट किए गए थे। एक तो एक्सपेरिमेंट किया गया था हॉल इफेक्ट का, ठीक है, हॉल इफेक्ट एक्सपेरिमेंट किया गया था, और दूसरा एक्सपेरिमेंट किया गया था जिसे हम कहते हैं हैनेस शॉकले ठीक है, हैनेस शॉकले एक्सपेरिमेंट कहते हैं। तो इसमें जो है हॉल इफेक्ट, ये हॉल इफेक्ट में क्या किया जा किया गया था एक्सपेरिमेंट, हॉल इफेक्ट का यूज क्या है एक्चुअली, तो हॉल इफेक्ट को हम लोग यूज करते हैं use to calculate the mobility. The mobility calculate करने के लिए हम लोग हॉल इफेक्ट एक्सपेरिमेंट और हैंसे हैंसे शॉकली एक्सपेरिमेंट दोनों का यूज किया जाता है मोबिलिटी फाइंड करने में। बट डिफरेंस क्या है इसमें जो है use to calculate mobility, use to calculate mobility, और इसमें भी क्या किया जाता है, अच्छा चलो, use to calculate mobility of majority carrier, majority charge carrier only, ठीक है। इसमें जो है मेजोरिटी चार्ज कैरियर पे ही क्या करते हैं हम लोग, मोबिलिटी कैलकुलेट करते हैं। और इस पे क्या होता है, use to calculate mobility of minority carrier, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर पे ओनली, ठीक है, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इसका यूज किया जाता है, use to calculate mobility of minority charge carrier only. और हॉल इफेक्ट का use to calculate mobility of majority charge carrier only, ठीक है। ये दोनों में ये डिफरेंस था। तो यहाँ पे हैंसे शॉकली एक्सपेरिमेंट की बात की गई है, तो क्या हो जाएगा हमारा answer, mobility of majority carrier, mobility of minority carrier only हो जाएगा यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी। अगर हॉल इफेक्ट की बात की गई होती तो हॉल इफेक्ट के में हमारा ऑप्शन डी जो है आंसर आ जाता, mobility of majority carrier only. Okay, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बोला, for the circuit shown the voltage across the one ohm resistor is given by. ये वन ओम रजिस्टर जो दे रखा हुआ है इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज है वो हमें फाइंड करना है। तो जब भी किसी भी नेटवर्क में आपको वोल्टेज या करंट फाइंड करने को बोला जाए तो आपको या तो केसीएल यूज करना है या फिर केवीएल यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक नोट दे रखा हुआ है, हम लोग इस पे क्या करते हैं, केसीएल अप्लाई कर देते हैं। इसको मान लिया V1, अब यहाँ पे केसीएल अप्लाई करते हैं तो यहाँ से एक करंट आ ही रहा है, एक करंट यहाँ से इधर डिस्ट्रीब्यूट हुआ, एक करंट इधर डिस्ट्रीब्यूट हुआ, इसे हम मान लिए I1, इसे हम मान लिए I2, ठीक है। अब क्या करते हैं, इस पे हम लोग अप्लाई करते हैं के सी एल। तो के सी एल में क्या होता है, total input, total incoming equal to total outgoing current, ठीक है, total outgoing current, total incoming current equal to total outgoing current होता है हमारा केसीएल, या फिर summation of current meeting at a node equal to zero. तो टोटल इनपुट कौन सा है, इनपुट करंट तो एक ही आ रहा है, ये हो गया हमारा वन एम्पियर करंट जो जा रहा है। उसके बाद डिवाइड हो गया I one में और आई टू में हमारा आउटगोइंग करंट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ये वन एम्पियर, I one क्या हो गया, I one देखो I one हो गया ये वाला करंट, ये कहाँ जा रहा है, वन ओम के अक्रॉस में जा रहा है। तो इसको अगर हम लोग I equal to क्या हो जाएगा, V divided by R, तो V one है तो V one divided by R कितना है, वन ओम है। प्लस आई टू की बात करें तो आई टू यहाँ पे ऐसे फॉलो कर रहा, फॉलो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक नोट दे रखा हुआ V1 और यहाँ पर एक वोल्टेज है फोर वोल्ट का, तो हमें पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसे हम लिख सकते हैं V1 one minus four और डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना दे रखा हुआ है, थ्री। अब इसे कैलकुलेट कर दो, एलसीएम ले लिया, ये आ गया थ्री, ये हो जाएगा three V one plus V one minus four और यहाँ पे तो वन एम्पियर है ही है। अब ये हो जाएगा three equal to three V one plus V one equal to four V one and minus four divided by nothing. तो ये हो गया। अब क्या हो जाएगा, three plus four equal to seven equal to four V one और वी वन इक्वल टू यहाँ से निकल कर आ गया सेवन बाई फोर वोल्ट हमारा आंसर हो जाएगा। Option C is the right answer यहाँ से निकल कर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या बोला, हम्म आगे क्या बोला, the time rate of change of a current pass through one milli henry inductor is two milli ampere per second. This means that the voltage across the inductor is, ठीक है। तो यहाँ पे बात की गई है इंडक्टर की और हमें क्या बोला है, वोल्टेज फाइंड करना है अक्रॉस दी इंडक्टर, ठीक है। सबसे पहले तो देखो गिवन क्या है हमें, गिवन की बात करें तो हमें दे रखा हुआ है एक तो इंडक्टर, इंडक्टर का वैल्यू दे रखा हुआ है L equal to one milli henry दे रखा हुआ है और क्या बोला है, rate of change of current, क्या बोला है, rate of change of current, rate of change of current की बात करें यानी कि क्या हो जाएगा ये D I by D T, ये हो जाएगा rate of change of current जो हमें दे रखा हुआ है टू मिली एम्पियर पर सेकेंड, ठीक है, ये दे रखा हुआ। और हमें क्या बोला है, वोल्टेज फाइंड करने को, ठीक है, V equal to question mark, voltage हमें फाइंड करना है। तो इंडक्टर के केस में अगर हम लोग करंट एंड वोल्टेज का रिलेशनशिप देखें विथ इंडक्टर तो क्या हो जाता है, ये हो जाता है V equal to L D I by D T, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें V, V तो फाइंड करना है, L कितना दे रखा हुआ है, L देखा दे रखा हुआ वन मिली एम्पियर मिली हेनरी, तो one into ten to the power minus three लिख सकते हैं, और into D I by D T कितना दे रखा हुआ है, टू एम्पियर पर सेकेंड, यानी कि two into ten to the power minus three ऐसे करके लिख सकते हैं। अब इसे कैलकुलेट कर दो तो ये हो जाएगा two into ten to the power minus six, और इसको हम लोग लिख सकते हैं टू माइक्रो वोल्ट, और ये क्या हो जाएगा हमारा answer, option B is the right answer यहाँ से, ठीक है। आगे क्या बोला, the time rate of change of voltage applied across one microfarad capacitor is two volt per second, ठीक है। अब यहाँ पर कैपेसिटर की बात की गई, पिछले क्वेश्चन में क्या था इंडक्टर, अब यहाँ पर क्या है कैपेसिटर की बात की जा रही है। The current flow through the capacitor is, हमें कैपेसिटर का करंट हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर भी सेम ही है, यहाँ पर कैपेसिटर की बात की गई है। तो यहाँ पे गिवन क्या है, सबसे पहले तो आपको कैपेसिटर दे रखा हुआ वो वन माइक्रोफराड का, <clears throat> और क्या है rate of rate of change of voltage की बात की गई, rate of change of voltage, तो इसे हम लिखेंगे d B by D T, d V by D T, और ये दे रखा हुआ है टू वोल्ट पर सेकेंड दे रखा हुआ है, ठीक है। और हमें क्या फाइंड करने को बोला है, हमें फाइंड करने को बोला है करंट का वैल्यू, यानी कि I equal to question mark, हमें पता नहीं है। तो यहाँ पर भी सेम अगर हम लोग I मीन्स करंट और वोल्टेज का रिलेशनशिप देखें विथ कैपेसिटर तो कैसे हो जाएगा, ये हो जाएगा V equal to one by C integration of I D T, ऐसे कुछ इस तरह से रिलेशन बनकर आएगा। और इसी को हम लोग लिख सकते हैं I equal to C D V by D T, ऐसे करके लिख सकते हैं। तो हमें I फाइंड करना है, तो C का क्या है वन माइक्रोफराड, यानी कि one into ten to the power minus six, और d V by D T कितना दे रखा हुआ है, ये दे रखा हुआ है टू वोल्ट पर सेकेंड। तो ये हो जाएगा हमारा two into ten to the power minus six और टू माइक्रो एम्पियर हमारा यहाँ से क्या हो गया, करंट निकल कर आ गया। Option B is the right answer, ठीक है।
ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या बोला, the capacity of an analog communication channel with 4 kilohertz bandwidth and 1 dB SNR is. Okay okay, तो इसमें क्या बोला कि सबसे पहले तो यहाँ पे बोल रहा है कि बैंडविड्थ जो दे रखा हुआ है वो कितना दे रखा हुआ है, बैंडविड्थ है हमारा 4 किलो हर्ट्ज का और एसएनआर दे रखा हुआ है 1 dB का, और हमें बोला है चैनल कैपेसिटी फाइंड करने को। ठीक है, क्या क्या गिवन है, गिवन है हमें क्या गिवन है, बैंडविड्थ गिवन है, कितना गिवन है 4 किलो हर्ट्ज, और क्या दे रखा हुआ है, और दे रखा हुआ है S N R that is signal to noise ratio, ये दे रखा हुआ है 1 डेसिबल। ओके, और हमें फाइंड करना है क्या, चैनल कैपेसिटी। तो चैनल कैपेसिटी की बात करें अगर हम लोग, चैनल कैपेसिटी क्या होता है, C equal to B log base two और वन प्लस एस एन आर। ठीक है, यहाँ पर B जो है ये कहलाता है बैंडविड्थ और SNR हो गया हमारा सिग्नल टू नॉइज रेशियो। तो सारा कुछ हमें गिवन है, कैलकुलेट कर लेते हैं। बैंडविड्थ कितना दे रखा हुआ है, 4 किलो हर्ट्ज, यानी कि 4 into ten to the power three लिख सकते हैं, और लॉग बेस 2 यहाँ पे 1 प्लस एस एन आर कितना है, ये हमें दे रखा है वो 1 dB। ओके, आप कैलकुलेट करो 4 into ten to the power minus three log base ten one plus one यहाँ पे हो जाएगा 2, और log base two two equal to होता है 1। ओके, यानी कि ए ए आप ऐसे लिख लो, ये क्या होता है, इक्वल टू होता है 1। तो यहाँ पर हो जाएगा 4 into ten to the power minus three into one that is equal to, minus नहीं यहाँ पे प्लस है, तो 4 into ten to the power three, और ये हो जाएगा हमारा 4 kilo byte, 4 kilo byte per second. यहाँ से हमारा निकल कर आ गया answer, option A is the right answer यहाँ से। ठीक है, आगे देखते हैं, आगे क्या बोला, the input output relationship of the common collector and common base amplifier is. तो कॉमन कलेक्टर और कॉमन बेस एम्पलीफायर में इनपुट आउटपुट रिलेशन के बारे में बात आ, क्या है पूछा है। तो क्या होता है देखते हैं। कॉन्फ़िगरेशन की बात करें हम लोग अगर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन की, ये होता है तीन तरह का। क्या क्या होता है, एक तो होता है कॉमन बेस, एक होता है कॉमन कलेक्टर और एक होता है कॉमन एमीटर। ठीक है, तीन तरह का कॉन्फ़िगरेशन होता है, कॉमन बेस, कॉमन कलेक्टर और कॉमन एमीटर होता है। तो इसमें जो कॉमन एमीटर है, केवल इसमें क्या होता है, फेज शिफ्ट होता है। ठीक है, इसमें केवल केवल इसमें ही केवल फेज शिफ्ट होता है। वो कितने का होता है, 180 डिग्री सेल्सियस का। कहने का मतलब अगर आपको, अगर इसमें इनपुट सिग्नल जो है, इनपुट सिग्नल ये रहा, ये क्या है इनपुट सिग्नल, ये इनपुट सिग्नल है, अगर इसे पास किया जाए कॉमन एमीटर सर्किट से तो इसका फेज शिफ्ट हो जाएगा आउटपुट पे 180 डिग्री का, ठीक है। ये हो गया आउटपुट 180 डिग्री का फेज शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। और कॉमन बेस और कॉमन कलेक्टर में क्या कोई भी फेज शिफ्ट नहीं होता, दैट इज ये क्या होता है, जीरो डिग्री होता है, ठीक है। तो हमसे क्या पूछा, कॉमन कलेक्टर और कॉमन बेस एम्पलीफायर का इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप बोला, तो इसमें कोई फेज शिफ्ट नहीं होता है, जीरो डिग्री फेज शिफ्ट होता है, तो इसका रिलेशन क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, the efficiency of class A amplifier is, class A amplifier की एफिशिएंसी पूछी है, तो एम्पलीफायर की अगर हम लोग बात करें तो एम्पलीफायर चार तरह का होता है, कौन कौन सा, एक तो हो गया class A amplifier, class B amplifier, class C amplifier और क्लास ए बी एम्पलीफायर। चार तरह का एम्पलीफायर है। और इसकी इफिशिएंसी की बात करें तो क्लास ए का 50% होता है, क्लास बी का 78.5% होता है, क्लास सी का 100% होता है और क्लास ए बी का ये आ जाएगा बिटवीन ए और बी, यानी कि 50% टू 78.5% हो जाएगा, ठीक है। ये होता है एफिशिएंसी। ये सारा कुछ आपको याद रखना है, एग्जाम में किसी से भी सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ क्लास ए के बारे में पूछा है तो क्लास ए का एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, 50%, that is option A is the right answer, ठीक है। अब देखो ये एक जो क्वेश्चन है ये आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ, इसे आप सॉल्व करना और नीचे कमेंट पे जाकर इसका जवाब जरूर से जरूर देना और बताना कि क्लास आपको कैसा लगा, ठीक है। कमेंट जरूर करना, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, ये जरूर कमेंट करके इसका आंसर देना। सेशन अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना, अपने दोस्तों में ज़रूर से ज़रूर शेयर करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप हमारे साथ आगे भी बने रहे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इसी तरह के क्वेश्चन को लेकर।